हेलो प्यारे बच्चों, मैं ALK Kumar ALK आपका केमिस्ट्री टीचर। आज का ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जो अभी टेंथ से इलेवेंथ में मूव कर रहे हैं, जिनका टेंथ का अभी रिजल्ट आके चुका है, सीबीएसई का, स्टेट बोर्ड के रिजल्ट्स आ भी रहे हैं, आने वाले हैं। तो बच्चों, जैसा कि आप जानते हो कि भाई टेंथ से इलेवेंथ मूव करते हैं तो एक बहुत बड़ा हमारे सामने एक चैलेंज ये होता है कि हम क्या स्ट्रीम चूज़ करें। मेरे ख्याल से वो आपने एक डिसाइड कर लिया होगा कि नहीं, हमें आर्ट्स जाना है या कॉमर्स लेना है या साइंस लेना है। साइंस लेना है तो उसमें क्या हमें मेडिकल की प्रिपरेशन करनी है, नीट की प्रिपरेशन करनी है या IIT JEE जाना है। तो आज ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए हैं जो ये सब प्रोसेसेस पास करने के बाद अब उन्हें डिसाइड कर चुके हैं कि उनको IIT करना है, IIT में जाना है, टॉप IIT NITs में एडमिशन लेकर के अपने सपने को साकार करना है। तो बच्चों, जैसे मैंने यहाँ लिखा हुआ है, ये बैच अनाउंसमेंट है for 10 to 11th moving students for IIT JEE target 2025 2025। अभी 2023 से प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे, 2025 वाला आप जेईई लिखेंगे। जैसा कि आप जानते हो, सभी बच्चे जानते हैं कि अब IIT जाने के प्रोसेस में दो मेन एग्जाम्स हैं, JEE main and JEE advanced. JEE main एक तरीके से स्क्रीनिंग एग्जाम की तरह सर्व करता है फॉर गोइंग इनटू IITs और जेईई एडवांस्ड एग्जाम। आप जानते हैं आप कि जेईई मेन भी दो सेशंस में एग्जाम होता है। अब ये नॉर्मल स्टैंडर्ड बन चुका है कि दो बार में वो एग्जाम लेंगे। मोस्टली एक एग्जाम जनवरी में होगा, दूसरा एग्जाम अप्रैल में होगा। तो आपके लिए जो बच्चे अब टेंथ से इलेवन में मूव कर रहे हैं, उनके लिए जो जेईई का एग्जाम होगा वो 2025 जनवरी में होगा, 2025 अप्रैल में होगा। उसके बाद उनका एडवांस का एग्जाम होगा डेढ़ दो महीने के बाद में। Usually it will happen in the first week of June. तो जून में जाकर के जून 2025 में they are going to write their IIT exam और वहां से वो IIT बॉम्बे, IIT दिल्ली, जो भी उनका ड्रीम है वहां पहुंचने के लिए ये जो अब दो साल हैं आपके पास, इनको कैसे यूटिलाइज करना है, this is going to decide कि भाई आप कौन से IIT में जाएंगे। अच्छा, ये किसी को नहीं मालूम कि इन दो सालों में बहुत सारे बच्चे प्रिपरेशन करते हैं, आप जानते हैं दसियों लाख बच्चे जेईई की तैयारी करते हैं। तो कई बार ऐसी फीलिंग भी आती है बच्चों को कि सर दस लाख बच्चे तैयारी कर रहे हैं, कंपटीशन बहुत ही स्टिफ है, सर मेरा तो कैसे होगा। तो देखो, दस लाख में से यूं मान लो आप सात लाख बच्चे तो वो होते हैं जो सीरियसली एग्जाम लिखते भी नहीं हैं, वो तो बस ऐसी फॉर्म भर देते हैं कि ऑब्जेक्टिव पेपर है, लिख के देखेंगे, क्या पता तुक्के भिड़ जाएं और हमारा सब कुछ बढ़िया हो जाए, क्या दिन वही दिन हमारा वाला हो। ऐसा थोड़ी होता है। लॉजिकल क्वेश्चंस होते हैं।
और नेगेटिव अप्रोच, नेगेटिव मार्किंग भी होती है क्वेश्चंस में। तो ऐसा नहीं होता कि आप तुक्के भिड़ा के आएँ और आपका जेई में कोई अच्छी रैंक आ जाए, ऐसा नहीं होता। जो पढ़ेगा वो पहुंचेगा और उसी का अधिकार भी है। जो मेहनत करेगा अगले दो सालों में, जो अच्छे से सिस्टमेटिक होकर के पढ़ेगा, मैं उन उन बारों में भी बात करूंगा कि बच्चे में क्या-क्या एक्सपेक्टेड क्वालिटीज़ होनी चाहिए या एक्सपेक्टेड क्या है कि बच्चे जिस चीज़ को फॉलो करें for the next two years so they they can realise their target of reaching into the IITs. तो बच्चों मैं वही बात बोल रहा हूँ यहाँ पर कि तुक्के में लाइफ नहीं चलती है, तैयारी करके, प्रिपरेशन करके हमें एक टारगेट तक पहुंचना होता है, उसके लिए इनफ समय है आपके पास और कोई शॉर्टकट नहीं है। बहुत जगह ये सुनने में आता है कि भाई इस चीज़ को एक महीने में पढ़ लो, इस चीज़ को पंद्रह दिन में पढ़ लो, पंद्रह दिन में IIT क्लियर करो। ऐसे तो बहुत सारे एडवर्टीजमेंट वैसे भी देखते हैं जिनकी हाइट छोटी होती है, पंद्रह दिन में हाइट बढ़ाएं ये दवा खाएं। अरे ऐसे कोई हाइट बढ़ती है क्या यार, कैसी बात, मतलब ये तो बिल्कुल वही हो गया कि मन को समझाने वाली बात हो गई। वो जो प्रोसेस है उससे तो गुजरना ही होगा और वो process that involves hard work, dedication, discipline and all that. तो मैं सबसे पहले वही बात करता हूँ कि जिस बच्चे ने चुना है कि मैं IIT जाना चाहता हूँ, मैं एक बढ़िया इंजीनियर बनना चाहता हूँ, एक कोडर बनना चाहता हूँ, एक टॉप क्लास एनालिस्ट बनना चाहता हूँ, डेटा एनालिस्ट, तो ये सब इंजीनियरिंग फील्ड में जो आपका एक लॉजिकल अप्रोच है वो अडॉप्ट करके आप जब पढ़ते हैं तो फिर आप लाइफ में जो करना चाहते हैं आप वो कर सकते हैं। तो जैसे मैंने कहा कि अब हम लॉन्च करने वाले हैं IIT JEE का 2025 के लिए जो बैच है, नाम है PRATHAM-IV Online। 4 इसलिए क्योंकि प्रथम स्टार, प्रथम 1, प्रथम 2, प्रथम 3 बैच ऑलरेडी आ चुके हैं, बच्चे उसमें पढ़ रहे हैं और उनके दो दो तीन तीन चार चार चैप्टर फिनिश हो भी चुके हैं। बट चूंकि बहुत सारे बच्चे अब डिसीजन लेते हैं जब उनके टेंथ बोर्ड का रिजल्ट आता है, टेंथ में तो बच्चों के मार्क्स काफ़ी अच्छे आ जाते हैं, 80% लाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है टेंथ बोर्ड में। सीबीएसई में 80% मार्क्स यूजुअली आसानी से आ जाते हैं। तो वैसे भी एक बात समझें आप, बच्चों के तो 90% मार्क्स भी आते हैं, 95 भी आते हैं, बट फिर भी बोर्ड में मार्क्स लाना एक अलग चीज़ है और जेई में स्कोर करना एक अलग चीज़ है। जेई में तो अगर 90% मार्क्स आ जाते हैं, 95% मार्क्स आ जाते हैं तो वो टॉप, टॉप 10 रैंक वाले हो जाते हैं, टॉप 10 या टॉप 100 रैंक में आ जाते हैं वो सब। तो कहने का मतलब ये है कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम है ये जेई वाला, उसमें मार्क्स कई बार 60% 50% मार्क्स भी बच्चों के आ जाते हैं तो भी उनको टॉप एनआईटीज मिल जाते हैं एक डिसेंट ब्रांच के साथ में। मतलब यूं मान लो कि अगर आपके 160 मार्क्स हैं आउट ऑफ 300, जेई मेन की बात कर रहा हूं मैं, अगर आपके 50-60% मार्क्स हैं तो mostly you are going to get a good NIT with a good branch.
ऐसे ही मैं अगर IIT की बात कर लूँ, IIT में तो अगर 40% मार्क्स भी आपके आए हैं ना, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ मैं, तो 40% मार्क्स पे भी कई बार आपको एक प्रीमियम जो पुराने IITs हैं, IIT दिल्ली हो गया, खड़गपुर हो गया, चिन-, मद्रास हो गया, ये इन सब तक में, अ, गुवाहाटी हो गया, रुड़की हो गया, बॉम्बे हो गया, इनमें भी ब्रांचेस मिल जाती हैं। ऑफकोर्स कंप्यूटर साइंस तो नहीं मिलेगी, कंप्यूटर साइंस के लिए तो बहुत जद्दोजहद है, थोड़ा फाइट है, बट आपको एक डिसेंट ब्रांच पुराने IITs में, बढ़िया IITs में भी मिल जाती है। तो बस वो तो सर 40% 50% मार्क्स लाना कौन सी बड़ी बात है, वो तो कर लेंगे। ना ना ना, उसी के लिए तो फाइट है मेरे भैया, उसी चीज को तो, अ, क्रैक करना है, उसी के लिए तो ये 2 साल मिले हैं आपको फाइट मारने के लिए, कंपीट करने के लिए और जीतने के लिए। जीतने की जिद हो तो जीत ही जाएंगे। आपने 10th में भी अच्छा परफॉर्म किया है, आपने मेहनत की होगी तभी आपके 90% मार्क्स आए हैं, 85% मार्क्स आए हैं, 95% मार्क्स आए हैं। जिसने थोड़ी कम मेहनत की होगी तो हो सकता है उनके, अ, 75% मार्क्स हों, 77% मार्क्स हों, और भी कम हो सकते हैं। तो देखो वो तो वही वाली बात है, जितना गुड़ डालो उतना मीठा होता है। ऑब्वियसली चीनी डालोगे तो चीज़ तो मीठी होगी ना। कोल्ड कॉफ़ी पीते हैं आप, फीकी फीकी बगैर चीनी डाले तो कैसे अच्छी थोड़ी लगती है वो। सेहत के लिए भले ही अच्छी होती हो वो, सेहत अलग चीज़ है, स्वाद अलग चीज़ है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि आपको, अ, कुछ चीज़ें आपसे एक्सपेक्टेड हैं कि बच्चे उन चीज़ों का ध्यान रखें। जैसे, अ, मैंने लिखा भी, expected from you is discipline. माना जाता है कि, अ, IIT JEE की तैयारी में आपको डेली पढ़ना है, ऐसा नहीं कि ए-, एक हफ्ता पढ़ लिए उसके बाद महीने भर तक फिर मौज मस्ती कर रहे हैं, नहीं पढ़ रहे हैं। मतलब ऐसा थोड़ी होता है कि आप ए, मतलब 8 दिन तक खाना ना खाओ, फिर स्कूल 8 दिन का सारा का सारा खाना 9वें दिन खा डालो, ऐसा थोड़ी चलता है भाई। वो तो एक सिस्टमेटिक तरीका है। मतलब ह्यूमन बॉडी भी जो अंदर ऑर्गन्स हैं, जो डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रेट होते हैं, आंत है, छोटी आंत है, बड़ी आंत है, अ, वो उसका एक सिस्टम है फूड को डाइजेस्ट करने का। ऐसी सिस्टम है IIT जाने का, एक सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ाई करना। तो discipline is an important one. आपको माना जाता है कि 10 घंटे लगभग आपको डेली पढ़ना होगा। उस 10 घंटे में आपको, अ, वीक में 4 दिन क्लासेस आपको मिलती हैं, तो उसमें क्लासेस के आवर्स भी हो गए। अब 3 क्लासेस हैं तो लगभग 4.5 घंटे की क्लासेस मान लो, पाँच साढ़े पाँच घंटे मान लेते हैं बच्चों को पढ़ने के लिए लगते हैं। उसके अलावा भी डेली आपको 5-6 घंटे रोज पढ़ने होंगे। और जिस दिन आपकी क्लासेस नहीं आएंगी, मैंने कहा ना वीक में 7 दिन, 7 दिन में से 4 दिन क्लासेस आएंगी आपकी। तो जब क्लासेस आएंगी तो उन क्लासेस के अलावा जो दिन होंगे वो फ्री होंगे, उस दिन भी 10 घंटे पढ़ना है आपको। उसमें डीपीपी सॉल्व करनी होंगी, शीट सॉल्व करनी होंगी, lot of material will be given to you. जो हार्ड कॉपी मटेरियल है, जो प्रैक्टिस मटेरियल है, वो आपको डिस्पैच किया जाता है, वो आपके घर तक पहुंचता है। उसमें शीटों में से सॉल्व करते हो, उनके वीडियो सॉल्यूशंस भी अवेलेबल होते हैं जो कि आप हमारी वेबसाइट से देख सकते हैं। वो सारी चीज़ें हम बता देंगे। एक बार जब एनरोल करते हैं आप बैच में तो आपको पूरा का पूरा गाइड किया जाता है कि कौन सी चीज़, कौन सी फैसिलिटीज़ आपको अवेलेबल हैं for the preparation for IIT JEE. तो एक मैं बोल रहा था discipline, discipline is very very important. और अब वो मैंने कहा ना, आपको कंटिन्यूसली पढ़ना होगा। हाँ, कुछ दिन आप कम पढ़ सकते हो, बस दिवाली वाला दिन है, फेस्टिवल है, पटाखे भी छोड़ेंगे, मिठाई भी खाएंगे और दिवाली त्योहार भी मनाएंगे, तो ठीक है, चलेगा। घंटे दो घंटे तीन घंटे पढ़ लेना सुबह के टाइम में, शाम को मौज मस्ती कर लो। घर में कोई फंक्शन है, कोई शादी है, ठीक है, वो कभी-कभी चलता है, but more or less you have to dedicate 10 hours a day for realizing your goal of going to IIT. Desire to succeed, मन में इच्छा ही ना हो, 10 घंटे लेकर बैठे हैं एकदम सुस्ती के साथ में कॉपी किताब और वो पढ़ रहे हैं, पढ़ नहीं रहे, बस वो सब टाइम पास कर रहे हैं, जैसे पीछे किसी ने डंडा पापा मम्मी ने पढ़ पढ़ करके लगा दिया हो, यार उससे बड़ी बात बनेगी। You should have the desire to succeed. मन से एक इच्छा होनी चाहिए, एक पैशन होना चाहिए कि नहीं मेरे को IIT जाना है, जाना है तो जाना है, उसके लिए मुझे 10 घंटे पढ़ना होगा तो 10 घंटे पढ़ूंगा, 12 घंटे पढ़ना होगा तो 12 घंटे भी पढ़ूंगा। ऑफ कोर्स 10-12 घंटे बैठने के लिए अच्छी हेल्थ भी होनी चाहिए, गुड हेल्थ गुड स्लीप। हम हमारा काम ईंटें ढोने का थोड़ी है यार, लेबरर वाला काम नहीं है, दिमाग का काम है, ब्रेन का काम है। अब ब्रेन का काम तो ब्रेन से चलेगा ना, और ब्रेन को भी एक फूड चाहिए होता है। जब तो बोलते हैं बादाम खाने होते हैं, अखरोट खाने होते हैं, अच्छा खाना खाना होता है, समय पे खाना खाना होता है, और एक 7-8 घंटे की प्रॉपर स्लीप भी लेनी होती है। पता नहीं ये चीज़ बच्चों में कहाँ से आ जाती है, कौन बता देते हैं, कोई बड़े भैया, कोई कज़न या कुछ नहीं, कौन कौन बता देते हैं कि IIT की तैयारी करनी है तो 4 ही घंटे सोना होगा, 3 ही घंटे रोज सोना होगा। अरे नहीं भैया, आराम से सो 7 घंटे, सात साढ़े सात घंटे सोना कोई बुराई नहीं है, 8 घंटे तक सो सकते हो आप। अभी तो हो सकता है आप 12 घंटे सोते हो, 13 घंटे भी सो जाते हो इस उम्र में नींद। अब आप 15-16 साल की उम्र वाले हैं तो इसमें तो आप सो सकते हो 12 14 15 16 घंटे भी, but no, that is not permitted at the moment. तो फिर बाकी की चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ होंगी, नहीं करना है। 7 घंटे की नींद एक इनफ स्लीप है, साउंड स्लीप है, और दिन में सोने की आदत नहीं रखनी चाहिए। हल्का फुल्का नैप ले रहे हैं तो चलेगा, वो कोई बात नहीं है, बट <clears throat> 7 घंटे की नींद भी लें, अच्छा खाएं, समय पे खाएं, डिसिप्लिन रहें और लॉजिकल अप्रोच डेवलप करें। लॉजिकल अप्रोच तो सब्जेक्ट में हो जाएगी जब गणित पढ़ोगे तो, मैथमेटिक्स पढ़ोगे ना, मैथ्स भी पढ़ोगे, फिजिक्स पढ़ोगे, केमिस्ट्री पढ़ोगे, 3 सब्जेक्ट हैं जो कि पूछे जाते हैं जेईई मेन के भी एग्जाम में, जेईई एडवांस के एग्जाम में। ऑफ कोर्स आपको इलेवन ट्वेल्थ बोर्ड भी पढ़ना होगा, ट्वेल्थ का बोर्ड आएगा, इलेवंथ के एग्जाम आएंगे, वहां भी पीसीएम तो रहेगा, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स, साथ में वो इंग्लिश या फिजिकल एजुकेशन, इंग्लिश के साथ फिजिकल एजुकेशन या आईपी या और कोई सब्जेक्ट जो आप लोगे लोगे तो वो साथ के साथ कवर अप जाते हैं। तो जो बच्चे ऑनलाइन में हमारे यहाँ इलेवंथ में एनरोल होते हैं, हम इलेवंथ क्लास के उनके लिए हाफ ईयरली और ईयरली एग्जाम्स के लिए बोर्ड का सपोर्ट भी देते हैं बच्चों को। बोर्ड मतलब स्कूल का सपोर्ट, कि स्कूल में जो इंग्लिश आने वाली है वो क्लासेस हम दे देंगे आपको ऑनलाइन मोड में, वो अलग से सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड कर देते हैं। तो आपको ट्यूशन लगाने की ज़रूरत नहीं है कि सर मुझे इंग्लिश पढ़ना होगा हाफ ईयरली एग्जाम के लिए तो मुझे ट्यूशन नहीं, ज़रूरत नहीं है। हमने यहाँ सीबीएसई को बेस बनाते हुए जो इंग्लिश की क्लासेस हैं और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स की भी जो क्लासेस हैं स्कूल के पॉइंट ऑफ व्यू से वो भी अलग से आपको प्रोवाइड की जाती है, ताकि आपको अलग से स्कूल के लिए और ट्वेल्थ बोर्ड के लिए बहुत ज़्यादा सोचना ना पड़े और आप वो क्लासेस यहाँ पर पढ़ पाएँ। ऑफकोर्स ट्वेल्थ बोर्ड की क्लासेस आप जब मिलेंगी जब इलेवंथ पढ़ने के बाद आप ट्वेल्थ में एडमिशन लेंगे। अच्छा, बात आती है अब यहाँ पर कि ये चीज़ें तो सर होनी चाहिए, लॉजिकल अप्रोच वो अपने आप डेवलप हो जाएगी। आप जब टीचर को फॉलो करोगे ना कि जो पढ़ा रहे हैं फिजिक्स में केमिस्ट्री में, अब ये तो साइंस है, science is completely based on logic, तो वो लॉजिकल अप्रोच धीरे धीरे डेवलप हो जाएगी। रटने से बात बन नहीं पाती। हाँ, केमिस्ट्री में फिर भी कुछ चैप्टर ऐसे होते हैं, कुछ केमिकल रिएक्शंस होती हैं, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो डेटा याद रखना पड़ता है या रिएक्शंस रटनी पड़ती हैं, बट फिजिक्स मैथ्स में ऐसा नहीं है। Physics maths is completely logical और वो जब धीरे धीरे पढ़ते हैं तो आपको पता भी नहीं चलता, वो आपकी अप्रोच एक लॉजिकल अप्रोच में कन्वर्ट हो जाती है और that will take you to the IIT। रट के IIT पहुंचना, तीनों सब्जेक्ट को रटना, मैथ्स को रटा जाता है क्या? वो संभव नहीं है। तो वो जब आप लॉजिकल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको वो धीरे धीरे अप्रोच आ जाएगी। ये सपोर्ट नंबर है, यहाँ पर आप बात कर सकते हैं। ये फ़ोन नंबर पे आप पूछेंगे, कुछ इंक्वायर करेंगे about the PRATHAM-IV Online Batch, तो they will tell you all the information जो भी आपको चाहिए। और मोर इन्फॉर्मेशन के लिए आप EduCompetishun APP पे भी जा सकते हैं, online dot competition dot com पे भी जा सकते हैं, वहाँ पर बैच अवेलेबल हैं, वहाँ पर एनरोल भी कर सकते हैं। बैच के बारे में मैं कुछ और फीचर्स जो हैं वो बता देता हूँ यहाँ पर बच्चों को। तो बच्चों, जैसे मैंने कहा IIT JEE 2025 टारगेट के लिए PRATHAM-IV Online Batch course की जो स्टार्ट डेट है that is twenty second of May, 22 मई 2023 को अब ये कोर्स स्टार्ट होगा आफ्टर वीक। उसके बाद ये कोर्स का जो सिलेबस कंप्लीशन डेट है, कोर्स एंड डेट और सिलेबस कंप्लीट, सिलेबस बोल दो इसको, सिलेबस एंड डेट जो है वो आपकी 12 जनवरी है। लगभग आपको सेकंड वीक में हम सारा सिलेबस इलेवेंथ क्लास का पढ़ा देंगे, बट आपको जो एक्सेस अवेलेबल रहेगा वो रहेगा मान के चलो अप्रैल एंड तक। बट आप अगर अब, अब खाली इलेवेंथ पढ़ के तो बात नहीं बनेगी, IIT में तो सिलेबस जो है इलेवेंथ ट्वेल्थ पूरा ही आता है। तो जो बच्चे प्रथम पढ़ते हैं इलेवेंथ क्लास वो फिर ट्वेल्थ क्लास के प्रखर बैच में भी जाते हैं। तो आप जब प्रखर बैच लोगे तो प्रखर बैच में एनरोल करने के बाद आपको इलेवेंथ क्लास का कंप्लीट एक्सेस, सारे लेक्चर्स आपको अवेलेबल रहेंगे टिल JEE 2025, JEE एडवांस 2025 तक, मतलब वो जून 2025 तक आपको इलेवेंथ का भी एक्सेस अवेलेबल रहेगा और ट्वेल्थ की भी पढ़ाई चलेगी और वो भी कंप्लीट एक्सेस आपको अवेलेबल रहेगा। बट अगर आप इलेवेंथ से ट्वेल्थ में कन्वर्ट नहीं होते हैं, आप एडमिशन नहीं लेते हैं कंपटीशन में, तो फिर आपका एक्सेस जो अवेलेबल होगा वो अप्रैल एंड तक होगा।
अप्रैल एंड 2024 तक। तो ये बात आ, मैंने क्लियर कर दी है। फिर भी आपको कोई डाउट हो, कोई मन में कोई शंका हो तो आप सपोर्ट नंबर पर एक फ़ोन करके बात कर सकते हैं। Course fee, one time course fee है twenty six thousand four hundred rupees और यदि इंस्टॉलमेंट में पे करेंगे तो you have to give sixteen thousand rupees at the first instalment और तेरह हजार second instalment. Total number of lectures लगभग 401 लेक्चर्स हैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में। फिजिक्स में जो लेक्चर्स होंगे वो एबीजे सर के होंगे, अमित बिजारनिया सर के। मैथ्स में जो लेक्चर होंगे Mohit Tyagi सर के होंगे। सब बच्चे Mohit Tyagi सर को जानते हैं, हमारा यूट्यूब चैनल है Mohit Tyagi के नाम से, वहाँ पर भी हमारा पूरा सिलेबस फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स का अवेलेबल है। बच्चे फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ से क्वालिटी एजुकेशन ले सकते हैं, खासकर इकोनॉमिकली वीक स्टूडेंट्स हैं जो पे नहीं कर पा रहे हैं या पे नहीं करना चाहते हैं और वो free of cost quality education लेना चाहते हैं, रिलायबल एजुकेशन लेना चाहते हैं, तो हमारे चैनल Mohit Tyagi पर जा सकते हैं। ये यूट्यूब Mohit Tyagi, तो Mohit Tyagi चैनल पर जाकर के वहां पर पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है फिजिक्स की, केमिस्ट्री की, मैथ्स की। तो उसमें आ, मैं आलोक कुमार, मेरे फिजिकल इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लेक्चर्स होंगे। यहाँ भी आपको जो लेक्चर्स मिलेंगे उसमें फिजिकल इनऑर्गेनिक पार्ट मैं पढ़ाऊंगा, organic part Neeraj Saini sir पढ़ाएंगे, N S sir, Amit Bijarnia sir जो पढ़ाएंगे वो फिजिक्स पढ़ाएंगे और Mohit Tyagi सर मैथमेटिक्स पढ़ाएंगे। तो बच्चों इस तरीके से ये कुछ फीचर्स थे। क्लास की जो ड्यूरेशन है वो लगभग डेढ़ घंटे के आसपास की होती है। हर क्लास जो आएगी, दिन में तीन क्लास आएंगी आपकी, फोर डेज ए वीक में, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, तो हर क्लास लगभग 80 से 90 मिनट की होगी। और ये कुछ फीचर्स थे। Again these are the phone numbers, you can call and you can enquire for anything. तो ये थे कुछ पॉइंट्स जो मैंने यहाँ से इस बैच के बारे में बताने की कोशिश की। तो बच्चों I have tried to give you the maximum information about the batch, but still आपको अगर कोई डाउट है तो please do not hesitate to call our support team. Support numbers are available here. So with these words I will end my uh, um, talk now. I wish you all the very best in advance. All the best.